सर सिंधी युवा विंग के तहत आप लोग कौन सा कार्यक्रम करवाने वाले हैं?
भारतीय सिंधु सभा युवा विंग की तरफ से हम सिंधी गीत प्रतियोगिता एवं सिंधी युवा सम्मेलन करने जा रहे हैं जिसका मुख्य उद्देश्य है सेवा संगठन और संस्कार। तो सिंधी युवाओं में क्योंकि आज जो भाषा कम प्रयोग की जा रही है घर में तो हम ये सोच रहे हैं क्यों ना गीत गवाया जाए उनसे ताकि उनका इंटरेस्ट हो और इसमें मुख्य रूप से हम युवाओं को ही मौका दे रहे हैं, उन्हें एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं कि सिंधी में गीत गाएँ। और पाँच क्षेत्रों में जो सिंधी युवा 18 से 40 साल के होंगे उनमें उनका सम्मान किया जाएगा। वो पाँच क्षेत्र हमारे राजनीति, खेलकूद, समाज सेवा, बिजनेस और खेलकूद में जहाँ आगे बढ़े होंगे उनको हम सम्मान भी करने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता है कि सिंधी समाज जब पाकिस्तान से आए यहाँ पे तो अपने रोटी कपड़ा मकान के लिए वो मेहनत में लगे थे और वो उन्होंने अपनी मेहनत से प्रूव कर दिया कि रोटी कपड़ा मकान और बहुत आगे ही फाइनेंशियल वो स्ट्रांग हुए। लेकिन ऐसा महसूस किया जा रहा है कि कहीं ना कहीं संस्कार पीछे हो रहे हैं और उन्हें ज़्यादा मौका नहीं मिल पा रहा है। तो भारतीय सिंधु सभा का यह प्रयास है कि संगठन बने और संस्कार ज़्यादा से ज़्यादा संस्कार से जुड़ें, सिंधी संस्कार से सिंधी युवाओं को मौका दे रहे हैं और सिंधी युवा बिजनेस के अलावा दूसरे क्षेत्रों में भी पार्टिसिपेट कर पाएँ, जैसे सरकारी नौकरी, आईएएस के लिए भी हम प्रयास करते हैं। आजकल प्रोफेशनल भी बन रहे हैं, सीए, सीएस और डॉक्टर भी बन रहे हैं, लेकिन आईएएस भी करें, ये प्रयास भी हमारा है।
कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर कौन शामिल होने वाला है?
इसमें कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में जो संतों का कुछ आ, संत भी आ रहे हैं, हमारे साईं युधिष्ठिर लाल सदानी दरबार से और देवपुरी दरबार से मीरा अम्मा जी, चक्कर भाटा से लाल साईं दास साहब और साधु समाज के अमरलाल जी और शक्तिधाम के रामचंद वाधवा जी और हमारे सिंधी समाज के विधायक श्रीचंद सुंदरानी जी भी मुख्य अतिथि के रूप में रहेंगे। और साथ में भारतीय सिंधु सभा, जैसे कि आपको पता है नेशनल लेवल की, उनके नेशनल लेवल और प्रदेश लेवल के पदाधिकारियों को भी हमने आमंत्रित किया है।